अस्वामलीकूम वीवर्स कैसे हैं आप लोग मेरे चैनल में आपका धेर सारा वेलकम है दोस्तों आज मैं आपसे पॉंड्स के न्यूली लाउंच दो ब्राइट मेरिकल फेसवाश का रिवियू करने वाला हूँ यह दोनों फेसवाश एंटी एजिंग के लिए हैं इनकी क्या फार्मलेशन और इसके लेवा और क्या बेनिफिट्स हैं इसके मैं आपको सारा डिटेल में बताऊंगा वीडियो का एंट तक जरूर देखिएगा अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं दोस्तों तो पॉन्ट का जो ये पिंग वाला फेसवाश रख ना ब्राइट मेरिकल इसके अंदर को लैजन जो होता है ना वो हमारी सकीन के अंदर हमारी डर्मस लेयर में दो टिशूज होते एक कॉलैजन और एक लास्टन इनका काम होता को को बढ़ना शुरू हो जाते हैं वह यहां फिर कॉलैप्स कर जाते हैं जिसकी वज़ा से हमारी स्किन लेटकना शुरू हो जाती है हमारी स्किन पर सैगिंग आना शुरू हो जाती है तो यह जो फेस वाश है यह आपकी स्किन को टाइट करेगा फर्म करेगा रिंकल साइन लाइन है ठीक है न और इसके अंदर निया सूर्सी नहला है जो आपकी अनिव स्कीन को इवन करेगा डार्ट पाक को फेट करेगा पिख्मेंटेशन को कम करेगा और आपकी सकीन पर ग्लो लाएगा और इसकी प्राइज जो है वह four फिफ्टी है ठीक है नेक्स जो face wash है ना इसका वो है bright miracle oil control face wash और इसमें भी collagen है जो rinkle fine lines होते हैं वो ज़ादा dry skin में होते हैं अगर आप skin में water नहीं होगा तो वो खटा होना शुरू हो जाएगी तो यह जो formulation है ना मुझे इतनी पसांद नहीं आई क्यूंकि यह oily skin वालों के लिए है oily skin पर अगर आपके rinkle fine lines हैं तो फिर आपके लिए यह face wash best है इसके अंदर भी collagen है आपके skin को tight और firm करेगा ठीक है ना बहुत काम ऐसी skin होती है oily skin के जिसके ओपर rinkle fine lines हो ज्यादा तर dry skin के ओपर ही rinkle fine lines होते हैं ठीक है ना तो पॉंड बहुत अच्छी company है लेकिन इन्होंने यह जो फार्मलेशन है ना इतनी अच्छी नहीं की इस face wash की price भी 450 है अगर आपको वीडियोज अच्छी लगती है तो इसमें भी collagen है ठीक है ना साथ में oily skin के लिए oil control भी है ठीक है ना अगर आपको वीडियोज अच्छी लगती है तो please guys like करें शेयर करें सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को आप मुझे इंस्ट्राग्राम पर भी follow आर सकते हैं thank you so much काई अला आफिवाद लगाए